दिल्ली के MukherjeeNagar में जिस तरीके से ग्रामीण सेवा के ड्राइवर को पुलिस ने बर्बरता से पीटा, आखिर उसके पीछे वजह क्या थी? हमारे साथ सरबजीत सिंह खुद मौजूद है और उनका बेटा भी मौजूद है। सर, ये बताइए कि आखिर वजह क्या थी पुलिस की और आपके बीच में कहा सुनी हुई क्या थी?
एक मिनट। एक्चुअली हम नेहरू विहार मोड़ पर बाहर खड़े हुए थे सवारी लेने के लिए, तो जस्ट पीछे से जिप्सी आई, वो हमारे पास रुकी। उसमें सिंगल पुलिस वाले, आ, पुलिस वाले मौजूद थे, सिंगल। तो उन्होंने आ, डंडा दिखाया, क्रोध से बोले, अपशब्द बोले, लेकिन हमने कुछ भी आगे से बातचीत किसी तरह की कोई अपशब्द या कुछ भी नहीं कहा। हमारा बेटा हमारे साथ था। हमारे बेटे ने जो उन्होंने अपशब्द बोले या डंडा दिखाया मारने के लिए, उसके बाद हमारे बेटे ने दोनों हाथ जोड़े। तो हाथ जोड़ने के बावजूद भी वो जो पुलिस वाला मौजूद थे, उनका जो क्रोध अहंकार है वो आसमान पर था।
ये घटना जो थी वो MukherjeeNagar थाने के सामने हुई थी या नेहरू विहार के पास पहले हो चुकी थी, उसके बाद पुलिस आपको जो है वो रोकने की कोशिश कर रही थी? क्या, क्या था इंसिडेंट? क्योंकि जो वीडियो सामने आ रहा है उसमें ये था कि पुलिस वाले आपसे बातचीत कर रहे हैं थाने के बाहर। वो इंसिडेंट पहले का था या नेहरू विहार में क्या हुआ था?
जो आप इंसिडेंट पूछ रहे हैं, जो वो जो हमने भी बताया है वो फर्स्ट है। आफ्टर सेकंड जब वो जिप्सी आगे गई है, वहाँ से वो जिप्सी निकल गई थी फर्स्ट पॉइंट से, जहाँ से बातचीत ऐसी हुई थी। तो उसके बाद वही जिप्सी कैंप के पास जो थाना है वहाँ पर रुकी। हमारी गाड़ी पीछे से आ रही थी, हमें फिर हाथ दिया गया रोकने के लिए। हमने गाड़ी साइड पे आगे लगाई। इतनी देर में वो क्रोध से भरे हुए हमारी तरफ बढ़े।
वीडियो में एक सामने ये भी आ रहा है कि आपने कृपाण भी निकाली थी, उसमें एक पुलिस वाला भी घायल हुआ है। आखिर कृपाण निकालने की ज़रूरत क्यों पड़ी, ये भी सवाल खड़ा होता है।
एक्चुअली वो जब हमारी ओर बढ़े, जब हमें हाथ दिया गया, जब हमें हाथ दिया गया, हमने गाड़ी आगे साइड पे लगाई। वही जो मौजूद थे पुलिस वाले, वो सिंगल, वो हमारे पास क्रोध से हमारी ओर बढ़े।
बहुत क्रोध में, अहंकार में। तो हम वहीं पर खड़े थे। तो इतनी देर में ही हमने ये सोचा कि हमारे ऊपर अटैक करने आ रहे हैं। तो वो बैक वहाँ से वापस हो, हो गए। बैक वहाँ वापस जाकर थाने का जो गेट है वहाँ पे उन्होंने एंट्री की। एंट्री करने के बाद उन्होंने जितने भी अंदर पुलिस वाले मौजूद थे उन सबको बुला लिया और वो हाथों में डंडे लेकर वो बाहर आ गए हमारी तरफ। उसके बाद वो जैसे ही हमारी ओर आगे बढ़े, उन्होंने एक उनमें से शख्स थे पुलिस वाले जिन्होंने हमारे हमें बैक साइड से पकड़ा और बाकी जो पुलिस वाले मौजूद थे डंडे लेकर उन्होंने अटैक कर दिया और हमें मारना पीटना स्टार्ट कर दिया, और वो भी हर तरीके से। जो राइट राइट बोलो जो
अब जैसे जैसे हम वहाँ पे थाने पहुँचे, वो कम से कम बीस पच्चीस पुलिस वाले हमारी तरफ बढ़े डंडे लेके, तो मेरे पापा के ऊपर उन्होंने डंडे बरसाने शुरू कर दिए। ये जो मेरा हाथ है, ये उंगलियाँ दोनों काम नहीं कर रही, तो इधर मेरे पांच डंडे लगे लगातार। तो मेरे को गाड़ी चलानी आती थी, मैंने गाड़ी स्टार्ट की, बैक गियर डाला और सीधा उनके ऊपर चढ़ा दी, जो मेरे पापा के ऊपर बीस जने डंडे चला रहे थे।
सारे डंडे मार रहे थे।
इसीलिए मैंने मजबूरन गाड़ी स्टार्ट करके उनके ऊपर चढ़ा दी।
नहीं, आ, आपने बार बार रोकने की कोशिश भी करी है, बीच बचाव भी कर रहे थे, क्या पुलिस वाले मान नहीं रहे थे, क्या कुछ था?
हाँ, वो मान नहीं रहे थे। वो मैंने उनको इतनी बार कहा छोड़ दो पापा को, छोड़ दो पापा को, लेकिन छोड़ ही नहीं रहे थे। और जब मैं थाने के अंदर लेके गए हैं, ये लाते पकड़ के, हाथ पकड़ के लटका के लेके गए हैं और डंडे पे डंडे मारते लेके गए हैं। कम से कम गेट तक पहुंचने से पहले बीस पच्चीस डंडे मारे हैं उन्होंने पीछे।
बर्बरता से, जो इतनी बर्बरता से मारना है, इतना मतलब अटैक करना सारे सबने मिलके किया है, तो बहुत निराशाजनक है।
चलिए, ये थे जिनके साथ ये पूरी घटना हुई, उनका बेटा है। फिलहाल पुलिस से इनकी डिमांड लगातार यही है, तमाम जो sikh समुदाय है वो सामने आया है, उनका साफ तौर पे कहना है कि जिन पुलिस वालों ने बर्बरता के साथ पिटाई की है उनके ऊपर एक्शन जो है वो तुरंत होना चाहिए, उन पर कार्रवाई जो है वो होनी चाहिए।